So hi guys, this is watching educative vk. तो आज की इस वीडियो में बात करने वाले हम रुंगटा ग्रुप के बारे में। Rungta Group Of Institutions जो भिलाई में है उसके बारे में बात करेंगे, एक रिव्यू देखेंगे, साथ ही साथ आपको इसके बारे में दिखाऊंगा Placements के बारे में, क्या क्या कोर्सेज ऑफर्ड होते हैं यहाँ पे, क्या इसका Infrastructure वगैरह सब कुछ डिस्कस करने वाले वीडियो में। तो वीडियो को अच्छा से देखना जो भी पहले बार चैनल पे आए हैं। सबसे पहले रुंगटा ग्रुप की बात करें तो वाई रुंगटा ग्रुप, क्यों आपको रुंगटा जाना चाहिए। तो इसका कुछ Placement मीन्स आपका कुछ रैंकिंग वगैरह देख लेते हैं। तो आपको पूरा स्क्रीन में दिख रहा होगा कि इंडिया टुडे में इसका क्या रैंकिंग, एनआईआरएफ में टॉप हंड्रेड फार्मेसी में आता है, और भी बहुत सारे आउटलुक्स वगैरह में रैंकिंग है, या S C T C one one में रैंकिंग, आउटलुक में द वीक, ये सब बहुत सारे मीन्स कैरियर थ्री सिक्सटी। तो इसमें से N I R F ranking pharmacy के लिए इसका बहुत अच्छा है, तो ये फार्मेसी के लिए अच्छा है, और आउटलुक वगैरह में सब का रैंकिंग। तो मोस्टली यहाँ पे प्राइवेट रैंकिंग्स ही है, सिर्फ एन आई आर एफ और इंडिया टुडे वगैरह का जो रैंकिंग है, इंडिया टुडे में उतना कुछ खास नहीं होता है, बट एन आई आर एफ में टॉप हंड्रेड में फार्मेसी के लिए आता है, ये, ये अच्छा है। और बाकी सारे आउटलुक वगैरह का है, डेटा क्वेस्ट और बहुत सारे जितने भी जो डेटा निकालते हैं उनका मतलब यहाँ पे रैंकिंग्स है। तो ये सब आपको रैंकिंग्स दिख रहा होगा, तो इसीलिए आप इसे चूज़ कर सकते हो अगर आपको जाने का मन है तो यहाँ पे रुंगटा, रुंगटा ग्रुप में। उसके बाद फिर कैंपस की बात करें तो कैंपस बहुत अच्छा है यार, कैंपस बहुत अच्छा है यहाँ पे, आपको भिलाई में ये कैंपस है, अच्छा लोकेशन भी है, तो आपको अच्छा मतलब मिलेगा, क्योंकि प्राइवेट कॉलेजेस में आपको पता ही है कैंपस ही अच्छा मिलता है, ठीक है, कैंपस बहुत सही मिलता है। Placements वगैरह भी ठीक ही ठाक है, इसके मीन्स जो फीस है उसके हिसाब से देखेंगे Placement ठीक ठाक है, ऐसा कुछ ख़राब नहीं है। जिसको अगर जाना हो तो प्रेफर कर सकते हैं। और सबसे बड़ी बात है कि अभी यहाँ पे Apppication Form Cost जो है वो ज़ीरो मिल रहा है, मतलब आपको कोई भी फ़ी नहीं लगने वाला एप्लीकेशन फॉर्म भरने के लिए, तो आपका पैसा बचेगा। तो आपको इसलिए डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा और कॉल भी कर सकते हो, वहाँ पे नंबर भी मिलेगा, तो आपको अगर एडमिशन लेना हो तो आप कॉल करके देख सकते हो, आपको जो भी जानना हो, आप क्वेरी जो भी हो पूछ सकते हो वहाँ पर, ठीक है। आपको डिस्क्रिप्शन एक बार चेक करना नहीं भूलना, या से चेक करना, एप्लीकेशन लिंक वगैरह भी है। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे कोर्सेज क्या क्या ऑफर्ड है वो सब देख लेते हैं। तो कोर्सेज यहाँ पे बहुत सारे ऑफर्ड है यार, जितने भी बीटेक के कोर्सेज हैं, मैकेनिकल हो गया, सिविल और नॉटिकल वगैरह भी है, और उसके बाद इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रॉनिक्स सी एस सी तो है ही, ये सारे बीटेक के कोर्सेज हैं, प्लस डिप्लोमा एंड यहाँ पे एमटेक्स भी हैं और पीएचडी भी है। तो मतलब एमटेक, डिप्लोमा, बीटेक सब कुछ यहाँ पे कोर्सेज अवेलेबल है। देखो ये रुंगटा ग्रुप जो है ये बहुत बड़ा इंस्टीट्यूशन है, तो इसके अंदर बहुत सारे अलग अलग छोटे छोटे डिपार्टमेंट्स बने हुए हैं, ठीक है। जैसे कि इंजीनियरिंग का भी है, फार्मेसी के लिए भी है, मैनेजमेंट वगैरह बहुत कोई का है। तो ये आपका इंजीनियरिंग वाला करिकुलम हो गया, आपको स्क्रीन में दिख रहा होगा। इसके बाद अगर बात करें तो आगे आपको यहाँ पे दिखेगा ये साइंस एंड टेक्नोलॉजी का, ये भी अलग है। उसके बाद फार्मेसी का भी होगा, ठीक है, इस फार्मास्यूटिकल, ये फार्मास्यूटिकल का है। उसके बाद आपका मैनेजमेंट का भी, ऐसे अलग अलग सारे बहुत सारे साइंस एंड टेक्नोलॉजी जिसमें बीएससी वगैरह का कोर्सेज भी रहता है। क्योंकि ये इंस्टीट्यूशन ग्रुप है तो इसके अंदर बहुत सारे सब ग्रुप्स मतलब बटे हुए हैं, जो कि अलग अलग टाइम में स्टेब्लिश बना है बना है, ठीक है। कहीं दो, कोई टू थाउजेंड सिक्स में बना है, कोई टू थाउजेंड टेन में स्टेब्लिश हुआ है, उसके हिसाब से यहाँ पे अलग अलग ब्रांचेस बने हुए हैं, तो आपको स्क्रीन में दिख रहा होगा। इसके आगे अगर बढ़े Placements के बारे में सबसे इंपॉर्टेंट, तो Placements की बात करें तो इन्होंने बताया है कि इनका अभी अड़तालीस लाख का Highest Package गया है, जो कि डीबीएस बैंक ने दिया है छत्तीसगढ़ का, ठीक है। उसके बाद 2500 प्लस ऑफर्स यहाँ पे आते हैं और लगभग 300 प्लस कंपनीज आती है। तो ये जो 300 प्लस कंपनीज है इसके बारे में मैं आपको कुछ बता दूँ कि इसको देखकर ये मत समझना कि यहाँ पे बहुत सारे आईआईटीज़ की इक्विवेलेंट कंपनीज आती है, ऐसा नहीं है। देखो कंपनीज बहुत सारी हैं लेकिन यहाँ पे बहुत सारे लो पैकेजेस कंपनीज भी आती है, तो कुछ कुछ हाई पैकेज मिलता है, बट आप मीडियम पैकेज अब मान के चलो वही आपका एट टू टेन लाख वाला ही स्लैब में चलेगा, ऐसा कुछ हाई फाई नहीं रहेगा। हो सकता है अगर पूरा ओवर मिला है तो सिक्स टू एट लाख में हो जाए, क्योंकि बहुत सारे मोस्टली ऑफर्स आपको five to six lakh four lakhs वाले ही देखने को मिलेंगे। कुछ कुछ ऑफर्स जो ज़्यादा ज़्यादा रहते हैं, और ये बहुत ही प्रीमियम ऑफर जो है फोर्टी एट लैक्स वाला कुछ ही कुछ मिलेगा, और हो सकता है फॉरेन हो तो फॉरेन ऑफर भी हो, लेकिन प्राइवेट कॉलेज में फॉरेन ऑफर बहुत कम होते हैं, कुछ कुछ ही प्राइवेट कॉलेज में फॉरेन ऑफर्स आते हैं, तो इसमें कोई गारंटी नहीं है कि फॉरेन ऑफर आएगा। थ्री हंड्रेड फिफ्टी नाइन सिलेक्शंस है और फाइव वन फाइव मिलियन, ये कुछ उतना ध्यान देने का ज़रूरत नहीं है, हाई फाई करके लिखा जाता है। इस इस डेटा को मत देखा करना, क्योंकि इस डेटा को अगर देखोगे तुमको लगेगा कि इतना पैसा आया है, तो एक्चुअल में ये बेसिक पे नहीं है, ये टोटल ओवरऑल मिला के इसमें स्टॉक्स वगैरह सब कुछ है, तो इसलिए इतना बड़ा फिगर बन जाता है, तो इसको ध्यान मत दो। बट आपको ये देखना चाहिए कि कंपनीज बहुत सारी है तो आपको Placement परसेंटेज का मीन्स जो चांसेस है वो बढ़ जाता है। साथ ही साथ यहाँ पे आपको दिख रहा होगा बहुत सारे मतलब प्लेस्ड वाले, मतलब यहाँ पे डेटा दिख रहा होगा कि M N C accredited like Accenture, Capgemini, Tech Mahindra, T C S day one placement, मतलब कहाँ किस किस डे में क्या क्या प्लेसमेंट्स हुए हैं, उसके बाद कौन कौन कंपनीज आई है, वो सब आपको डेटा यहाँ पे दिख रहा होगा। थ्री हंड्रेड प्लस कंपनीज बताया जा रहा है, जैसे कि बोला जा रहा है ड्रीम कंपनीज और big dreamers R one means for the D B S bank at the forty eight lakh and Amazon thirty eight lakh package. तो डी बी एस बैंक आया है और अमेजोन वगैरह भी आया है, अमेजोन भी थर्टी एट लाख पैकेज में लेकर गई है, ठीक है। Two thousand five hundred plus offers जैसा कि यहाँ पे बताया गया था ऑलरेडी। उसके बाद एम एन सी सारे आते हैं, टेक महिंद्रा, टी सी एस वगैरह तो कॉमन है। उसके बाद विप्रो भी है, सैप लैब्स है, परसिस्टेंट है, ये सब बहुत सारे आपको डेटा दिख रहा होगा। M O Us with leading Tata company, Tata international, तो इसमें बहुत सारे M O Us signed vocational training वगैरह के लिए भी आते हैं, तो वोकेशनल ट्रेनिंग टाटा ग्रुप वगैरह भी आता है। तो ये सब आपका Placement डेटा है यहाँ का, जो कि ठीक ही ठाक है यार। मतलब कोर में तो आपको कुछ खास उतना मिलेगा नहीं, नॉन कोर में ही आपको हाई पैकेज देखने को मिलेगा एज ऑलवेज। Fee structure की बात कर लेते हैं तो एम टेक बी और पॉलिटेक्निक का Fee Structure दिख रहा होगा। फर्स्ट ईयर का फ़ी है, मतलब एक साल का फ़ी मान के चलो तो फोर से मल्टीप्लाई कर लो, फोर ईयर्स का फ़ी मिल जाएगा, जो कि बहुत ही अच्छा है, हाई फाई नहीं है। नॉर्मल कॉलेज जो प्राइवेट कॉलेज का फ़ी रहता है उसी के हिसाब से पर सेमेस्टर आपको लगभग thirty five thousand to thirty six thousand तक लग जाएगा। मतलब Infrastructure की बात करें तो Infrastructure बहुत सही है। यहाँ इसका हॉस्टल आपको दिख रहा होगा, ये गर्ल्स हॉस्टल से शायद, बट बहुत अच्छा वेल मेंटेन्ड है। बट ये इसके वेबसाइट में है तो मैं क्लियर बोल नहीं सकता कि एक्चुअल में यही हो, कुछ हो सकता है, बट हाँ इसके आसपास ही होगा। ये कुछ दिखाने के लिए बहुत अच्छा सजा दिया होगा, बट आसपास ही होगा। अच्छा है, Infrastructure ख़राब नहीं, बहुत सही है। Infrastructure ने बहुत अच्छा मेंटेन किया है। ये यहाँ के फूड मीन्स कैफ़े वगैरह है और आपको Hostel life दिख रहा होगा। प्लस यहाँ पे स्पोर्ट्स वगैरह का सारा है, मीन्स फुटबॉल फुटबॉल हो, बास्केटबॉल हो, क्रिकेट हो, सारा का मीन्स मीन्स हॉकी वगैरह सब कुछ यहाँ पे है। ऐसा कोई टेंशन नहीं है, आपको Extra curriculum activities में कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। साथ ही साथ लाइब्रेरीज़ के लिए डिजिटल लाइब्रेरीज प्लस आपको लैब्स वगैरह है ही है, और लाइब्रेरी बहुत बड़ा डिजिटल लाइब्रेरी भी है। आपको दिख रहा होगा क्या क्या यहाँ पे life cycle means life style है सबका। तो यही रहा इसका डेटा रुंगटा कॉलेज का। अगर आपको इसमें कुछ भी इंटरेस्ट हो, अगर आपको एडमिशन लेना हो तो डिस्क्रिप्शन में लिंक होगा, जाकर देख लेना, कॉल कर सकते हो। मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ ऐसे ही इन्फॉर्मेशन का, तब तक के ध्यान रखना, ख्याल रखना, बाय।